अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी रिस्पेक्टेड स्टूडेंट्स, देखें बच्चे हमारे पास नाइन्थ क्लास मैथमेटिक्स है, learning with Ejaz Hussain exercise हमारे पास 4.4 और Question.No.4 हमारे पास है। सिंप्लीफाई करना है हमने, इसके तीन पार्ट हैं, दो मैं आपको करवा दूंगा। फर्स्ट पार्ट देखें बेटा, हमारे पास one plus two square root over five square root plus three square root, दरमियान में प्लस का साइन है, one minus two square root over five square root minus three square root. बेटा इन इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखें आप इन दो फ्रैक्शन का एलसीएम लें फिर भी ये क्वेश्चन ठीक होगा, अदरवाइज़ बेस्ट ये है कि आप इन दोनों फ्रैक्शन को अलहदा अलहदा रैशनलाइज कर लें, क्योंकि रैशनलाइज करना आप जानते हैं। देखिए बेटा हमारे पास क्या है जी, यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे जो है फर्स्ट जो हमारे पास फ्रैक्शन है वो हमारे पास है one plus two square root over हमारे पास बेटा क्या है five square root and plus three square root. जब इसको रैशनलाइज करेंगे, रैशनलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करते हैं इसी चीज़ से, लेकिन क्या जब साइन यहाँ पे प्लस है तो हमारे पास यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यही चीज़ डिनोमिनेटर में five minus three square root, दरमियान में प्लस, वैसे हमने इसको रैशनलाइज किया, अब इसको करते हैं one minus two square root वैसे over three five square root and minus three square root भी वैसे, मल्टीप्लाई यहाँ माइनस है तो अब क्या हो जाएगा बेटा हमारे पास यहाँ पे five square root plus three square root over हमारे पास five square root and plus three square root. तो देखिए बच्चे ये हमारे पास इससे मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा, देखें one plus two square root और साथ ही हमारे पास five square root and minus three square root होगा। डिनोमिनेटर में हमारे पास five square root and plus हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट और साथ बेटा क्या आ जाएगा five square root and minus three square root होगा, दरमियान में प्लस का साइन है। अब देखें ये इससे मल्टीप्लाई होगा one minus two square root और साथ ही हमारे पास five square root and plus हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट है, ओवर हमारे पास देखें फाइव स्क्वायर रूट एंड साथ हमारे पास क्या है बेटा माइनस थ्री स्क्वायर रूट और इधर हमारे पास देखें five square root and plus हमारे पास क्या है जी थ्री स्क्वायर रूट। तो देखें बच्चे हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने यहाँ पे करना होगा, अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं। जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे ज़रा तवज्जो से देखिएगा जी स्टूडेंट्स। देखें हम वन को फाइव स्क्वायर रूट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये five square root as it आएगा, ये फाइव स्क्वायर रूट आ चुका है। और उसके बाद देखें वन को माइनस थ्री स्क्वायर रूट से करेंगे तो ये माइनस थ्री स्क्वायर रूट भी एज it आ जाएगा। उसके बाद टू स्क्वायर रूट को फाइव स्क्वायर रूट से तो हमारे पास ये भी प्लस का है, प्लस का है तो प्लस हमारे पास टू स्क्वायर रूट और डॉट हमारे पास साथ फाइव स्क्वायर रूट, यहाँ डॉट जो है वो मल्टीप्लाई को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद प्लस टू स्क्वायर रूट को माइनस थ्री स्क्वायर रूट से तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा टू स्क्वायर रूट और साथ हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री स्क्वायर रूट। डिनोमिनेटर में देखें five square root plus three square root है, five square root minus three square root है, तो यहाँ हम कह सकते हैं हमारे पास फर्स्ट का स्क्वायर माइनस हमारे पास क्या हो जाएगा, सेकंड का भी स्क्वायर। दरमियान में हम प्लस का साइन यूज़ करेंगे। अब ज़रा तवज्जो से देखें बेटा, इन दोनों को मल्टीप्लाई, वन को फाइव स्क्वायर रूट से ये फाइव स्क्वायर रूट आ जाएगा, वन को प्लस थ्री स्क्वायर रूट से ये प्लस थ्री स्क्वायर रूट आ जाएगा, माइनस टू स्क्वायर रूट को फाइव स्क्वायर रूट से plus minus minus two square root, साथ डॉट हमारे पास five square root, plus minus minus हो जाएगा, टू स्क्वायर रूट आएगा और साथ बच्चे क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट आ जाएगा। ओवर हमारे पास बेटा क्या हो जाएगा, देखिए first minus second, first plus second, तो ये होगा फर्स्ट का स्क्वायर एंड माइनस हमारे पास सेकंड का भी स्क्वायर होगा। अब देखें बेटा हमने यहाँ पे क्या करना है, ज़रा तवज्जो से देखिएगा। हमारे पास ये five square root as it आएगा और माइनस थ्री स्क्वायर रूट भी एज it आएगा। देखें बेटा ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, स्क्वायर रूट के अंदर हैं, तो हम इसको एक ही स्क्वायर रूट में लिख सकते हैं। जब फाइव को टू से मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएगा टेन। उसके बाद ये माइनस हमारे पास देखें बेटा इनको भी हम क्या करेंगे एक ही स्क्वायर रूट में थ्री को टू से सिक्स, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल फाइव माइनस हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री, दरमियान में प्लस है। यहाँ भी देखें हमारे पास यहाँ फाइव स्क्वायर रूट आएगा, पॉजिटिव हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट होगा, माइनस देखें हमारे पास वैसे दोनों को एक ही स्क्वायर रूट में फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा। ये हमारे पास देखिए माइनस है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक ही स्क्वायर रूट में क्या हो जाएगा सिक्स, ओवर हमारे पास फाइव माइनस क्या है जी थ्री है। ज़रा तवज्जो से देखें बच्चे हमारे पास क्या होगा यहाँ पे, ये five square root as it minus three square root भी एज it और प्लस हमारे पास ten square root minus six square root over क्या बचेगा टू, प्लस हमारे पास यहाँ भी इसी तरह फाइव स्क्वायर रूट पॉजिटिव हमारे पास three square root minus ten square root और माइनस सिक्स स्क्वायर रूट ओवर हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चे टू आ जाएगा। हम क्या करेंगे यहाँ पे हम इसका एलसीएम लेते हैं, अगर हम इसका एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास क्या आएगा टू आ जाएगा। एलसीएम टू को टू पे डिवाइड कैंसिल वन बचेगा, वन को मल्टीप्लाई करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, एज ही टू पर आएगा हमारे पास क्या आएगा जी five square root minus three square root positive ten square root और माइनस सिक्स स्क्वायर रूट। उसके बाद देखिए बच्चे टू को टू पे डिवाइड कैंसिल होगा, वन आएगा, वन को ऊपर मल्टीप्लाई दरमियान में प्लस है तो कोई साइन पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, प्लस फाइव स्क्वायर रूट आएगा, प्लस हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट आएगा, माइनस टेन स्क्वायर रूट आएगा और माइनस सिक्स स्क्वायर रूट आएगा। ज़रा तवज्जो से देखें बेटा ये इससे क्या हो जाएगा पॉजिटिव है ये नेगेटिव है कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद ये बेटा देखें नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है कैंसिल हो जाएगा। देखें ये फाइव स्क्वायर रूट है, ये भी फाइव स्क्वायर रूट है, इसका कोफिशिएंट वन है, इसका कोफिशिएंट वन है, तो ये टू और साथ फाइव स्क्वायर रूट आ जाएगा। Minus one six square root minus one minus one and minus one minus two और ये सिक्स स्क्वायर रूट ओवर बेटा क्या है हमारे पास टू। तो हम ऐसा करते हैं टू ले लेते हैं कॉमन, जैसे ही टू कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा five square root minus six square root over हमारे पास टू। तो बेटा टू से टू कैंसिल, हमारा आंसर जो है वो क्या होगा five square root and minus six square root. ठीक है बेटा, ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट हो गया। इसके बाद चलते हैं हम सेकंड पार्ट पे। तो सेकंड पार्ट में देखें हमें उन्होंने क्या कहा है जी, इसी तरह हमारे पास यहाँ पहले दो फ्रैक्शन थी इस पार्ट में, अब हमारे पास तीन आ रही हैं। तो देखें सेकंड पार्ट हमारे पास बेटा है यहाँ पे कि one over Two plus three square root and plus हमारे पास two over five square root and minus three square root. उसके बाद देखिए बेटा हमारे पास plus one over two plus five square root है हमारे पास। क्या दिया गया है? One over two plus three square root plus two over five square root minus three square root plus one over two five square root. तो बेटा इस क्वेश्चन को करने के लिए हमने क्या करना है, हर फ्रैक्शन को अलग अलग रैशनलाइज करना है। तो देखें ज़रा तवज्जो से, हमारे पास ये as it one over two plus three square root, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, one two plus three square root है तो ये हो जाएगा two minus three square root over five, ये हमारे पास माइनस है तो यहाँ भी इसी तरह two minus three square root. क्या करना है बेटा, ये चीज़ हमारे पास थी one over two plus three square root, rationalise करने के लिए यही चीज़ मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, यहाँ प्लस प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा। अब दरमियान में प्लस का साइन है, ये प्लस का साइन लगाएंगे। अब हमारे पास है two over five square root minus three square root, तो इसको रैशनलाइज करने के लिए five square root plus three square root over हमारे पास five square root and plus three square root. आगे देखें बेटा हमारे पास क्या आ रहा है, प्लस, अब ये वन ओवर हमारे पास two plus three square root five square root है तो इसको multiply two minus five square root over two minus five square root हो जाएगा। देखें बेटा हमने क्या किया, हर एक को अलहदा अलहदा रैशनलाइज कर दिया। आप देखें इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ज़रा तवज्जो से देखिएगा बेटा, जब इस चीज़ को वन से मल्टीप्लाई करेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये two minus three square root as it आएगा ओवर, देखें two plus three square root two minus three square root, तो यहाँ फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं, फर्स्ट का स्क्वायर माइनस हमारे पास सेकंड का स्क्वायर। फिर देखें बेटा प्लस टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लिखते हैं two into five square root और प्लस हमारे पास थ्री स्क्वायर रूट ओवर हमारे पास बेटा क्या हो जाएगा, देखिए five square root minus three square root five square root plus three square root, ये मल्टीप्लाई होंगे तो यहाँ फार्मूला बनेगा a plus b and a minus b वाला। तो हम लिख सकते हैं हमारे पास ए का स्क्वायर एंड माइनस हमारे पास क्या है बेटा, बी का भी स्क्वायर होगा दरमियान में प्लस। अब देखें इसको जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, two minus five square root वैसे आएगा over a plus b a minus b, तो हमारे पास ए का स्क्वायर माइनस हमारे पास बेटा क्या हो जाएगा, बी का भी स्क्वायर हो जाएगा। अब ज़रा तवज्जो से देखिएगा बेटा हमारे पास ये two minus three square root over, देखें टू का स्क्वायर फोर माइनस हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा थ्री, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, प्लस ये two as it into five square root positive three square root over, देखें स्क्वायर से square root cancel five minus square से square root cancel three, positive हमारे पास क्या होगा ये two minus five square root over हमारे पास बेटा स्क्वायर टू का स्क्वायर लेंगे फोर आएगा माइनस स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल क्या आ जाएगा फाइव। अब देखें बेटा हमारे पास क्या होगा यहाँ पे two minus three square root over हमारे पास क्या बच जाएगा वन बचेगा और प्लस हमारे पास two into five square root positive three square root over हमारे पास बेटा क्या बचेगा टू।
उसके बाद देखें प्लस हमारे पास two minus five square root over हमारे पास प्लस फोर माइनस फाइव तो क्या बच जाएगा माइनस वन। ये बेटा टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओवर वन लिखने का फ़ायदा नहीं है, two minus three square root और फिर प्लस हमारे पास क्या है जी, five square root and plus three square root. ये प्लस माइनस माइनस, लेकिन ये याद रखें ये ब्रैकेट में लिखेंगे क्योंकि ये माइनस अंदर साइन को चेंज करेगा, इसलिए ये गलती का ख्याल करना है आप लोगों ने। उसके बाद देखें हमारे पास क्या आएगा, two minus three square root positive three square root positive, ये यहाँ पॉजिटिव फाइव है और साथ positive three square root minus two और minus minus plus five square root. तो देखें बेटा माइनस टू से plus two cancel, minus three square root से plus three square root cancel, तो हमारे पास देखें इसका कोफिशिएंट वन है, इसका वन है, दोनों ऐड हो रहे हैं तो टू और फाइव स्क्वायर रूट आ जाएगा ये आपका क्वेश्चन। इसी तरह देखें बेटा आप इसका पार्ट जो थर्ड है वो आप खुद करेंगे, मैं चलता हूँ क्वेश्चन नंबर फाइव पे। तो ज़रा तवज्जो से देखें बेटा हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो हमें उसमें क्या कहता है, वो कहता है कि आपके पास जो है एक्स हमें दिया गया है और क्वेश्चन नंबर फाइव चलें वो नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है बेटा।